नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank Ltd के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank Ltd में ऑपरेटर जो है फिर चाल चलेगा अपनी, और ऑपरेटर के इस चंगुल से आपको कैसे निकलना है मैं इस वीडियो में आपको पूरा जो है डिस्क्राइब करूंगा। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि जिस प्रकार की कल्पना आप करते थे Yes Bank Ltd को लेकर कि इसके क्वार्टरली रिजल्ट जो है काफ़ी अच्छे आएंगे। मैं भी हर एक वीडियो में बोलता था कि Yes Bank Ltd में जो है रिजल्ट अच्छे आएंगे, लेकिन आप एक अनुमान लगा सकते हैं पूरी तरह से स्टॉक मार्केट में कोई भी चीज़ें हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है। ये आपको भी पता है और हमें भी पता है, और स्टॉक मार्केट में जितने लोग काम करते हैं उन सबको इस चीज़ की, इस चीज़ के बारे में भली भांति पता है कि स्टॉक मार्केट में किसी भी चीज़ की गारंटी नहीं होती है। कब कौन सा शेयर एक ही दिन में क्रैश हो जाए ये कोई अनुमान नहीं लगा सकता। तो जिस प्रकार की अटकलें लगाई जा रही थी Yes Bank Ltd में इसके क्वार्टर फोर रिजल्ट को लेकर, उम्मीद से काफ़ी बेकार इसका रिजल्ट आया है और इसका फ़ायदा स्टॉक मार्केट का जो बड़ा ऑपरेटर है वो ज़रूर उठाएगा। किस प्रकार से उठाएगा और कैसे उठाएगा और हमें इसमें क्या करना चाहिए इस कंडीशन में, पूरी चीज़ें जो है इस वीडियो में मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। तो आपसे निवेदन है कि आप वीडियो को थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन इत्मीनान से ज़रूर देखिएगा। आपको पता होगा दोस्तों कि यस बैंक पोस्ट कल Yes Bank Ltd यानी तीस अप्रैल को कल Yes Bank Ltd ने अपने क्वार्टर फोर के नतीजे पेश किए। इसके ऊपर मैंने कल वीडियो बनाया था, लेकिन थोड़ा सा मैं इसमें डिस्क्राइब करता हूँ। एक्सपेक्टेड लॉस ऑफ सैंतीस सौ अट्ठासी करोड़ यानी तीन हज़ार सात सौ अट्ठासी करोड़ का हैवी लॉस हुआ है इसके क्वार्टर फोर रिजल्ट में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank Ltd का जो क्वार्टर फोर रिजल्ट है इसमें बैंक को सैंतीस सौ अट्ठासी करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है, जो कि एक बहुत बड़ा नुकसान है। यदि इस नुकसान को कंपेयर करें पिछले साल यानी दो हज़ार बीस में, मार्च दो हज़ार बीस के क्वार्टरली रिजल्ट से आप इसे कंपेयर करें और ईयन और ईयन आप कंपेयर करें तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि पिछले साल से ज़्यादा नुकसान जो है इस बार हुआ है। पिछले साल से तकरीबन जो है ज़्यादा नुकसान यहाँ पर Yes Bank Ltd को हुआ है। लेकिन एक पॉजिटिव सिग्नल इस रिजल्ट में है, इसके बारे में मैंने कल बताया था, फिर बता देता हूं दोस्तों कि इसका जो डिपॉजिट की जो संख्या है, डिपॉजिट ग्रू, यानी कि Yes Bank Ltd में फंड जो है ऐड हुआ है, लोग अपने पैसे को जमा किए हैं और चौवन दशमलव सत्तर परसेंट की जो है डिपॉजिट्स हुई है Yes Bank Ltd में ईयर ऑन ईयर वो एक लाख बासठ एक one point six two lakh crore जो है आ, मार्च दो हज़ार इक्कीस तक जो है Yes Bank Ltd में पैसे जमा हुए हैं।
जो कि एक पॉजिटिव सिग्नल है Yes Bank Limited के लिए। लेकिन बाकी किसी भी पहलू पर आप चेक करें, इसके आप प्रॉफिट को चेक करें, npa को चेक करें, तो Yes Bank Limited का npa भी काफ़ी बढ़ गया है। और इसका जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट है उसमें जो है इस क्वार्टर में 7.5% की जो है बढ़ोतरी देखने को मिली है। यानी कि जो बैंक का npa है ये बढ़ता ही जा रहा है और इससे जो है बैंक को समस्या निश्चित तौर पे होगी और इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा मार्केट का ऑपरेटर उठाएगा। मार्केट का ऑपरेटर किस प्रकार से उठाएगा, अब इस मुद्दे पे हम बात करेंगे और जानेंगे कि इस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए। देखिए, होता क्या है कि जब किसी कंपनी का रिजल्ट बैड आता है, जब किसी कंपनी का रिजल्ट खराब आता है तो ऑपरेटर क्या करता है, मार्केट में एक र्यूमर फैला देता है कि ऐसा रिटेल निवेशक, ऐसा उन लोगों को महसूस होने लगता है कि मार्केट अब ख़त्म हो गया, स्टॉक मार्केट से वो कंपनी जो है आज ही डिलिस्ट हो गई। और इसके चक्कर में वो अपना शेयर जो है धड़ल्ले से बेचना चालू करते हैं और शेयर में भारी गिरावट देखने को मिलती है। होता क्या है कि लोअर सर्किट तक का नौबत आ जाता है और रिटेल निवेशक जैसे ही 10% डाउन जाता है वो बेचकर जो है यहाँ से भाग जाना उचित समझता है। और इसी बीच में जो मार्केट के जो ब्रोकर हैं, जिसे आप बोल सकते हैं ब्रोकर, जो जितने भी ब्रोकर कंपनियां हैं वो अभी तक Yes Bank Limited के बारे में कुछ नहीं कही थी, सब चुप थे। लेकिन जैसे ही क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया अब वो टारगेट देना चालू करेंगे। मैं वादे के साथ बोल सकता हूं दोस्तों कि मंडे के ट्रेडिंग सेशन में आप देखिएगा कि तीन चार कंपनियां, तीन चार ब्रोकिंग कंपनियां ऐसी हैं जो सामने आकर बोलेंगे कि Yes Bank Limited में एक कमी थी, मैंने तो पहले ही बोला था Yes Bank Limited में भाग जाओ, इसका शेयर पाँच रुपये पे हो जाएगा, चार रुपये पे हो जाएगा। लेकिन आप दिमाग लगाइए और ये सोचने की कोशिश कीजिए कि ये जो ब्रोकिंग कंपनियां हैं ये अपना टारगेट, अपना रिव्यू क्वार्टर फोर रिजल्ट के बाद ही क्यों देते हैं? क्यों? क्योंकि ये पहले इनको नहीं पता था, क्योंकि ये भी आप ही की तरह और हमारी तरह रिसर्च करते हैं और रिसर्च के बेसिस पे, चार्ट के बेसिस पे कहते हैं कि ये जो है नीचे जा रहा है। आप हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड को देख लीजिए, मैं आपको एग्जाम्पल के रूप में बताना चाहता हूं दोस्तों कि 29 अप्रैल 2021 को हिंदुस्तान यूनिलीवर, इंडिया की सबसे बड़ी दिग्गज एफएमसीजी कंपनी हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड ने अपना क्वार्टर फोर का रिजल्ट पेश किया, जिसमें इसको जो है 45% यानी तकरीबन 2190 करोड़ का जो है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड को फ़ायदा हुआ था, शुद्ध मुनाफा हुआ था। इसका रेवेन्यू भी तकरीबन 35% की बढ़ोतरी इसके रेवेन्यू में देखने को मिली थी, यानी कि अर्निंग भी बढ़ा था और प्रॉफिट भी बढ़ी थी। तो इतना सारा सब कुछ होने के बाद पिछले साल चौवालीस दशमलव अस्सी परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली है। पिछले साल 1512 करोड़ का फायदा हुआ था, लेकिन इस साल 2190 करोड़ का फायदा जो है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड को हुआ। लेकिन इसके बावजूद यदि आप ध्यान दें तो यहाँ पर इस चीज़ सीखने वाली चीज़ है, इतना बढ़िया रिजल्ट आने के बाद हिंदुस्तान यूनिलीवर को आगे भागना चाहिए ना।
बिल्कुल, क्योंकि यदि आप मार्केट में सोचते हैं कि रिजल्ट अच्छा आएगा तो कंपनी भागेगी, रिजल्ट बेकार जाएगा तो कंपनी खत्म हो जाएगी। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि हिंदुस्तान यूनिलीवर का इतना बढ़िया क्वार्टर फोर का नतीजा आया, क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आए 29 अप्रैल को, लेकिन 30 अप्रैल यानी कल की डेट में उसमें ढाई परसेंट की गिरावट क्यों देखने को मिली? आप जवाब नीचे कमेंट कर में कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि हिंदुस्तान यूनिलीवर का रिजल्ट अच्छा आया, 45% का नेट प्रॉफिट हुआ, लेकिन फिर भी शेयर जो है 2.39% के जो है नेगेटिव के साथ बंद होता हुआ दिखाई दिया। ऐसा क्यों? इसको तो भागना चाहिए ना, इसको तो अप होना चाहिए क्योंकि कंपनी को फायदा हुआ है। तो आप बोलेंगे नहीं मार्केट में गिरावट थी, मार्केट में जो है पूरा माहौल सेंटीमेंट था। जी हाँ, मैं मानता हूँ मार्केट में सेंटीमेंट था, लेकिन इसको कम से कम स्टेबल तो होना चाहिए, लेकिन नहीं रहा। तो ठीक उसी प्रकार Yes Bank Ltd में क्या होगा, ऑपरेटर आपकी विपरीत चाल चलेगा। आ, बहुत से लोग एक कल्पना करके सोच रहे होंगे कि यार अभी Yes Bank Ltd 14-15 पे है, मैं यहाँ से बेच के निकल जाता हूँ, और ऑपरेटर क्या करेगा, इसी समय अपना फ़ायदा उठाएगा और माल जो है निचले स्तर पे दबा के खरीदारी करेगा। वहीं आप एफ आई आई को देख लें तो क्वार्टर, अ, मार्च क्वार्टर तक यानी मार्च 2021 तक इसने अपनी शेयर होल्डिंग चार सौ छियासठ से बढ़ाकर 472 कर दी है। यानी अपने शेयर होल्डिंग पैटर्न में Yes Bank Ltd को लेकर लगातार जो है एफ आई आई और म्यूचुअल फंड्स बढ़ा रहे हैं। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर और म्यूचुअल फंड्स जो है, फंड मैनेजर जो है Yes Bank Ltd में बाइंग कर रहे हैं। और रिटेल निवेशक क्या हो रहा है, रिटेल निवेशक जो है माल बेचकर निकल जा रहा है। यदि आप वनडे के कैंडल स्टिक चार्ट को देखें तो अभी भी अपने सपोर्ट लेवल के इर्द गिर्द घूम रहा है, अपने सपोर्ट लेवल के ऊपर Yes Bank Ltd इसमें खड़ा है चौदह रुपये पचपन पैसे के प्राइस पे। तो यहाँ पे जाहिर सी बात है कि इसका जो क्वार्टर फोर का नतीजा है, इसका इफेक्ट जो है इसके शेयर पर भी देखने को मिलेगा। हो सकता है कि Yes Bank Ltd का शेयर फिर से चौदह रुपये के लेवल को टच करे, हो सकता है कि चौदह रुपये से नीचे भी चला जाए, क्योंकि जिस प्रकार से मार्केट में सेंटीमेंट बनाया जाएगा तो इसमें बर्बाद जो है रिटेल निवेशक होंगे। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप लोगों ने Yes Bank Ltd को किस लिए खरीदा था? इसलिए कि Yes Bank Ltd का शेयर जो है यदि, अ, जैसे ही दो परसेंट, तीन परसेंट, दस परसेंट की गिरावट होगी मैं बेच के भाग जाऊंगा, ऐसा बिल्कुल नहीं दोस्तों। मेरा एक ही जवाब है कि आप लोगों ने Yes Bank Ltd को इसलिए खरीदा था, चाहे कुछ भी हो जाए मैं इस शेयर को नहीं बेचूंगा। आपने प्रॉमिस किया था कि कुछ भी हो जाए ये शेयर पंद्रह से फिर दस पे आ जाए मैं नहीं बेचूंगा, क्योंकि आपको पता है कि ये जितनी गिरावट है ना एक दिन में Yes Bank Ltd जो है उसको कवर करने की क्षमता रखता है। इस चीज, ये चीज़ें आपको भी पता है और हमें भी पता है कि Yes Bank Ltd एक ऐसा स्टॉक्स है जो पूरी तरह से न्यूज बेस्ड ड्रिवन स्टॉक है और जो ये बड़ा आप ध्यान दें तो एक डेढ़ हफ्ते पहले जब Yes Bank Limited Nifty next fifty में इंक्लूड हुआ था, शामिल हुआ था, तो जो एक बड़ा बुलिश कैंडल बना है जिसमें सत्तर परसेंट का जो है जंप देखने को मिला था एक ही दिन में। यदि उसके पिछले वाले कैंडल को आप देखें, गिने, तो तकरीबन जो है बाईस, बीस, बाईस कैंडल के बाद जो है इतनी बड़ी कैंडल बनी और पूरे बीस बाईस दिनों के गिरावट को एक ही दिन में जो है एक कैंडल कवर कर दी। तो आप सोच सकते हैं कि अगर ऐसे ही कैंडल दो दिन लगातार बन जाए, मात्र दो ट्रेडिंग सेशन में ऐसे ही कैंडल अगर परफॉर्म हो जाए, चार्ट पे दिखना चालू करें, तब तो आपकी सारी की सारी रिसर्च जो है बेकार हो जाएगी और आप पछताएंगे कि यार मैंने Yes Bank Limited को बेच दिया, मुझे नहीं बेचना चाहिए। मार्केट में देखिए, मार्केट में रिटेल निवेशक ज़्यादा बर्बाद होते हैं। लोग आते हैं पैसा कमाने के उद्देश्य से, लेकिन यहाँ पर नुकसान करके जाते हैं, इसलिए क्योंकि वो मार्केट को टाइम नहीं देना चाहते हैं। यदि आप भी मार्केट को टाइम नहीं देना चाहते हैं तो स्टॉक मार्केट आपको कभी भी प्रॉफिट नहीं देगा। लेकिन यदि आप यहाँ पर टाइम देना आगे, आपको वेट करने की क्षमता आपने डेवलप कर ली, तो यहाँ से आप उतना बहुत सारा पैसा कमा कर ले जाएंगे जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।